जब हमारे सामने बॉलीवुड के एक्टर्स का जिक्र होता है तब हम उनकी फैन फॉलोइंग और उनके लग्जरी लाइफ के बारे में सोचने लगते हैं। हम सभी जानते हैं कि बॉलीवुड में अपनी पहचान बनाना कोई आसान बात नहीं है। मामला और भी ज़्यादा पेचीदा होने लगता है जब आप किसी बॉलीवुड बैकग्राउंड से ना हो। लेकिन बॉलीवुड में कुछ सितारे ऐसे हैं जिन्होंने अपनी मेहनत और अपनी एक्टिंग के दम पर अपना नाम पूरी दुनिया में रोशन कर दिखाया। आज उन्हीं में से एक सितारे की बात हम करने जा रहे हैं जिसने अपनी ज़िंदगी में बारह से तेरह साल तक का स्ट्रगल किया और पर्दे पर अपनी छाप छोड़ दी। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड के फैज़ल यानी nawazuddin siddiqui के बारे में, जिन्हें एक समय पर रिजेक्शंस का यूज टू होना पड़ा था। लेकिन कहते हैं ना, आग में तप तप कर ही लोहा सोना बन जाता है। वैसे ही नवाजुद्दीन ने अपने अड़ियल होने की आग में तप कर दुनिया में वह मुकाम हासिल किया। अगर आपको हमारा यह वीडियो इंटरेस्टिंग नजर आ रहा है तो कृपया इसे पूरा देखें। हम उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से कुछ इंस्पिरेशन जरूर मिलेगा। नवाजुद्दीन का जन्म उन्नीस मई उन्नीस सौ चौहत्तर को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर के एक छोटे से गांव बुढ़ाना में हुआ था। वह एक किसान परिवार से बिलोंग करते हैं और इन्होंने गांव में रहकर ही अपनी बारहवीं तक की पढ़ाई पूरी की है। गांव में खास फैसिलिटीज ना होने के कारण नवाजुद्दीन हरिद्वार चले गए, जहां उन्होंने गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय से केमिस्ट्री में बी एस सी तक की पढ़ाई पूरी की। इसके बाद उन्होंने गुजरात के वडोदरा में एक कंपनी में बतौर केमिस्ट भी काम किया, मगर इस काम में नवाज का मन कुछ खास नहीं टिका। उनका दोस्त एक दिन उन्हें गुजराती नाटक दिखाने के लिए ले गया था, जिसके बाद नवाज का ध्यान एक्टिंग की दुनिया की ओर आकर्षित हुआ। उन्होंने अपने दोस्त से भी जिक्र किया कि मैं एक्टिंग में अपनी करियर बनाना चाहता हूँ। उनकी यह बातें सुनने के बाद उनके दोस्तों ने उन्हें एक्टिंग की शुरुआत के लिए दिल्ली में थिएटर ज्वाइन करने को कहा। नवाजुद्दीन की एक्टिंग की लगन इस हद तक बढ़ने लगी थी कि जिसके बाद उन्होंने छोटे मोटे नुक्कड़ नाटक और प्लेज में एक्टिंग करना शुरू कर दिया। नवाजुद्दीन ने अपने करियर बनाने के समय भी अपने परिवार से कभी पैसों के लिए मदद नहीं मांगी थी। अपना रोजाना खर्चा निकालने के लिए उन्होंने एक टॉय फैक्ट्री में वॉचमैन की नौकरी करना शुरू कर दिया। वह सुबह से शाम तक अपनी नौकरी करने के बाद अपने एक्टिंग स्किल्स पर काम किया करते थे और बाद में वो एक्टिंग सीखने के लिए एन एस डी यानी नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जा पहुंचे, जिसे एक्टिंग के लिए बेहतरीन जगहों में से एक माना जाता है। इसके बाद नवाजुद्दीन ने अपने सपनों की उड़ान भरी और अपना पूरा ध्यान एक्टिंग की ओर लगाना शुरू कर दिया। मुंबई में उन्होंने एन एस डी के एक सीनियर से मदद मांगी। सीनियर उन्हें रखने को तैयार हो गया, मगर शर्त यह थी कि नवाजुद्दीन को उसके लिए खाना बनाना होगा और इस शर्त को भी नवाज ने खुशी खुशी मान लिया। वहाँ उन्होंने पहले टीवी सीरियल्स में बहुत हाथ आजमाया, एक दो एपिसोड्स में काम भी मिला, पर कहानी वहीं खत्म हो गई। नवाजुद्दीन के संघर्ष दिन पर दिन बढ़ रहे थे। उन्हें अपने लुक्स की वजह से भी कई बार रिजेक्ट किया गया, क्योंकि पर्दे के लिए सभी को खूबसूरत चेहरे की तलाश रहती थी। खैर, समय के साथ आगे बढ़ते बढ़ते नवाजुद्दीन को उनकी लाइफ का पहला ब्रेक मिला आमिर खान की हिट मूवी सरफरोश में। लेकिन यहाँ उनका सिर्फ चालीस सेकेंड्स का शॉट था, लेकिन पहला मौका मिलने से वो काफ़ी खुश हुए और उनकी उम्मीदें और बढ़ गई। लेकिन बाद में नवाजुद्दीन को कुछ खास रोल हाथ नहीं मिल रहे थे। टैलेंट और समय दोनों खराब होने की वजह से नवाज बहुत फ्रस्ट्रेट रहने लगे। हद तो तब हो गई जब गांव वाले भी उन्हें ताने सुनाने लग गए थे।
नवाजुद्दीन ने ठान लिया कि वह गांव वापस नहीं जाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। जब सालों की स्ट्रगल के बाद भी नवाजुद्दीन को सफलता नहीं मिली, तब उनकी माँ कहा करती थी, जो उनका हौसला बनाए रखती थी। उनकी माँ कहा करती थी कि बारह साल में कचरे के दिन भी बदल जाते हैं, तेरा भी दिन आएगा। और फिर बारह से तेरह साल बाद एक ऐसा वक्त आया जब nawazuddin siddiqui को दो हज़ार दस में आई मूवी पीपली लाइव एक पत्रकार का मेन रोल मिल गया, जिसके बाद उनकी बॉलीवुड में पहचान बननी शुरू हो गई। लेकिन अनुराग कश्यप की फिल्म गैंग्स ऑफ वासेपुर उनके करियर के लिए बूस्टर साबित हुई और उन्होंने faizal बनकर सबका दिल जीत लिया। अपनी जिंदगी में कड़े संघर्ष सहने के बाद nawazuddin siddiqui ने जबरदस्त मेहनत की और अपना नाम रोशन कर दिखाया। और आज का दिन है जब nawazuddin siddiqui बॉलीवुड के सबसे फेमस एक्टर्स में से एक हैं। नवाजुद्दीन ने किक, बाबू मोसाई, बंदूकबाज, सीक्रेट गेम्स और बजरंगी भाईजान जैसी फिल्मों में यादगार किरदार निभाए और खूब सुर्खियां बटोरी। साल दो हज़ार चौदह में the lunch box movie में नवाजुद्दीन द्वारा बखूबी निभाए गए किरदार को लेकर फिल्म फेयर अवार्ड्स में उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड दिया गया। फिल्म तलाश, गैंग्स ऑफ वासेपुर टू और देख इंडियन सर्कस में भी अच्छी खासी तारीफें बटोरने के बाद नवाजुद्दीन को नेशनल अवार्ड्स की ओर से साल दो हज़ार बीस में फिल्म फेयर में पहली बार flex film fair O T T awards की शुरुआत की गई थी। आपको बता दें कि O T T original film रात अकेली है के लिए एक्टर nawazuddin siddiqui को बेस्ट एक्टर अवार्ड से नवाजा गया था।